तो Rajini sir, Amitabh Bachchan and Fahadh Faasil starrer movie Vettaiyan theatre में रिलीज हो चुकी है। और इतनी लंबी बड़ी मूवी देखने के बाद मैं बस यही कहूंगा कि भाई ये मूवी रजनी सर की नहीं है। इस मूवी में सुपरस्टार रजनी सर नहीं है, इस मूवी में एक्टर रजनी सर हैं जो कि काम कर रहे हैं इस मूवी के डायरेक्टर के अंडर, जिन्होंने जय भीम जैसी आउटस्टैंडिंग क्राइम थ्रिलर को ड्रामा मूवी बनाई थी। तो इस मूवी के अंदर तो आपको राइटिंग जबरदस्त मिलने ही वाली है भाई। देखो जब भी थिएटर में रजनी सर की मूवी लगती है तो भाई थिएटर में तालियां सीटियां तो भाई कॉमन होती ही हैं, लेकिन जब मूवी स्टार्ट होती है कई सारे मास सीन्स आ जाते हैं, लेकिन फिर भी ऑडियंस चुपचाप अपने जगह पे बैठी होती है, क्योंकि पूरे मूवी में even though it is a mass masala movie, फिर भी वो मास मसाला वाला मूवमेंट वो फील नहीं हो रहा था। देखो स्टोरी है एक पुलिस ऑफिसर की जो कि एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट होता है, लेकिन उनके लाइफ में एक ऐसा केस बन जाता है जिसमें उनके किए गए एनकाउंटर में कुछ गड़बड़ी हो जाती है, जिसके बाद आपको कोर्ट रूम ड्रामा दिखाया जाता है, जस्टिस एंड इनजस्टिस के बीच का ड्रामा दिखाया जाता है, एक इनोसेंट एंड क्रिमिनल के बीच का डिफरेंस बताया जाता है, और इन डिफरेंस को समझाने के लिए अमिताभ बच्चन का एंट्री होता है। उनका रोल एक्चुअली में एक केमियो नहीं है, एक एक्सटेंडेड केमियो आप समझ सकते हो, जिन्होंने मूवी के अंदर एक जज का रोल प्ले किया है। बाकी मूवी में कितने सारे सस्पेंस, ट्विस्ट एंड टर्न्स है, वो सब कुछ तो भाई आपको मूवी देख के ही पता चलेगा। जब इस मूवी का इंटरवल आ जाएगा तब आपको लगेगा कि हाँ भाई मूवी अब खत्म हो चुकी है, लेकिन जब इसका सेकेंड हाफ स्टार्ट होता है एक बहुत ही बड़ा ट्विस्ट आता है और मूवी आगे चलने लगती है और आपको लगता है कि हाँ भाई अभी तो कुछ गूज़बम्प वाले सीन्स तो हमें देखने को मिलेंगे ही, बट डिसअपॉइंटिंगली वो सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। वो पूरा का पूरा कोर्ट रूम ड्रामा, थ्रिलर, वो केस, इन्वेस्टिगेशन, इन्हीं सारे चीजों पे ही ये मूवी खत्म हो जाती है। मूवी का राइटिंग बहुत ज्यादा अच्छा है, मूवी का कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा अच्छा है, लेकिन मूवी अपने आप को एलिवेट करने में थोड़ी कमजोर हो जाती है। मूवी के स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक वही इन्वेस्टिगेशन वाले scenes, court room drama, CCTV footage, fingerprint से उसे ढूंढो, उसे पकड़ो, इसके पीछे लगो, इन सारे चीजों पे ये मूवी पूरा टेक डाउन करती है। और जो मेगा स्टार आपके मूवी के अंदर है उसका ओरा फील नहीं हो पाता है। लेकिन फिर भी अगर आप इस मूवी को एक कंटेंट वाइज, एक स्टोरी वाइज के हिसाब से देखो तो ये मूवी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। मूवी का स्टोरी, मूवी का बिल्डअप, मूवी के जितने सारे इन्वेस्टिगेशन वाले सीन्स हैं, सीसीटीवी फुटेज, फिंगरप्रिंट्स वाले, भाई कसम से बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। लेकिन ये मूवी बस एक ही पॉइंट पे कमजोर पड़ जाती है, वो ये है कि भाई आपके मूवी में सुपरस्टार Rajnikant हैं, उनके स्वैग, उनके स्टाइल को, उनके ओरा को आपको यूज करना चाहिए था, जो कि डायरेक्टर ने अपने कंटेंट को, अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग फील करवाने के लिए उस मेगा पॉइंट को थोड़ा नजरअंदाज कर दिया, जिस वजह से ये मूवी रजनी सर की मूवी बिल्कुल भी नहीं लगती। जो क्वालिटी हम रजनी सर की मूवी से एक्सपेक्ट करते हैं, वो एक्शन सीक्वेंसेस, वो बीजीएम, वो एंट्री, वो बिल्डअप, वो एलिवेशन, उन सारे चीजों पे ज्यादा ध्यान ना देते हुए डायरेक्टर ने मूवी के कंटेंट के ऊपर, मूवी के सब्जेक्ट के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया है, जिस वजह से ये मूवी एक फैन फेवरेट मूवी तो नहीं बल्कि एक अच्छी कंटेंट वाली, एक अच्छी स्टडी वाली मूवी बन जाती है। पर guys as Rajini sir fans भाई हमें वो ओरा चाहिए, वो हमें वो बिल्डअप चाहिए, हमें वो एंट्री सीन्स चाहिए, हमें वो बीजीएम चाहिए। उनकी मूवी में स्टोरी अच्छा हो या ना हो, लेकिन presentation, story line, screen play, BGM, mass masala, वो एंट्री भाई एकदम कड़क होना चाहिए, जो कि डायरेक्टर उन सारे चीजों पे थोड़ा लैक कर जाते हैं। तो शायद इसीलिए काफी सारे ऑडियंस को ये मूवी पसंद ना आ सकती हो, but for me it is a better content movie. बाकी भाई आप लोग बताओ, आप लोग को ये मूवी कितना ज्यादा अच्छा लगा, क्या ये मूवी 300-400 करोड़ कमा पाएगी जेलर की तरह? कमेंट करके जरूरी बताना। बाकी अगर आपको मूवी से रिलेटेड कोई क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, तो आप मुझे सीधा के सीधा इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हैं। और ऐसे इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो के लिए वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।